हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके लिए एक ऐसा वैकेंसी लेकर आए हैं जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इस वैकेंसी का बहुत सारे स्टूडेंट का इंतजार रहता है। तो आज ये इंतजार खत्म होता है क्योंकि रेलवे का ये वैकेंसी है। अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आपको पूरा डिटेल इसका समझ में आ जाएगा, इसका एज लिमिट क्या है, इसमें सिलेबस क्या है, इसका एग्जाम पैटर्न क्या है और इसका जो है फॉर्म अप्लाई डेट कब है, कितना फी लगेगा, टोटल जानकारी आपको इस वीडियो में दिया जाएगा। तो अगर आप लोग रेलवे में फॉर्म भरना चाहते हैं या आप लोग सरकारी नौकरी करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं railway RRB group D vacancy 2024, यानी कि रेलवे के तरफ से ये वैकेंसी है जो कि यहाँ पे RRB Group D के लिए है। तो यहाँ पे इसमें हम लोग बात करेंगे कि इसका टोटल पोस्ट कितना है, इसका एज लिमिट क्या है, यानी कि टोटल डिटेल इसमें जानेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि इसका टोटल पोस्ट कितना है। तो इसमें जो है टोटल पोस्ट आपको पचास हजार है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा ही है। यहाँ पे कितना है, पचास हजार इसका टोटल पोस्ट है और इसमें जो है आपका हंड्रेड परसेंट जॉब हो जाने वाला है क्योंकि इसमें जो है बहुत ही ज़्यादा ही पोस्ट है। तो यहाँ पे उसके बाद हम लोग बात करेंगे इसका एज लिमिट का कि आपका एज कितना से कितना रहेगा ताकि आप लोग इसमें फॉर्म को भर पाएंगे। तो यहाँ पे जो है एज लिमिट की बात करें तो कम से कम अठारह और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे छत्तीस रहना चाहिए, यानी कि अगर आप लोग अठारह से छत्तीस के बीच के हैं तो आप लोग इसमें फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है आपके मन में डाउट होगा कि इसमें फॉर्म को अप्लाई करते समय कितना फी पेमेंट करना होगा, आइए समझते हैं। तो यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे रहेगा जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए जो है आपका यहाँ पे पाँच सौ रुपये रहेगा और बाकी अदरवाइज अढ़ाई सौ रुपये रहेगा। तो यहाँ पे जो है जैसे एससी एसटी के लिए ये अढ़ाई सौ हो जाएगा। तो आपका जो है फी इस प्रकार से लिया जाएगा, पाँच सौ और अढ़ाई सौ। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में अगर आप लोग आते हैं तो आपसे पाँच सौ रुपये लिया जाएगा और अगर आप लोग एससी एसटी में आते हैं तो आपसे दो सौ पचास रुपये लिया जाएगा। अब उसके बाद जो है इसका क्वालिफिकेशन क्या है, यानी कि आप लोग कितना पढ़े लिखे रहेंगे ताकि आप इसमें फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे जो है आपका क्वालिफिकेशन रहने वाला है टेंथ है, उसके बाद प्लस आईटीआई, यानी कि अगर आप लोग मैट्रिक भी किए हुए हैं तो इसमें फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, या अगर आप लोग आईटीआई किए हुए हैं तो आप लोग इसमें फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यानी कि आपका दो तरह से यहाँ पे क्या है क्वालिफिकेशन है। तो इस दो तरह के क्वालिफिकेशन में जो है आपका टेंथ पास पे रहेगा, उसके बाद आईटीआई पे रहेगा। अगर आप लोग टेंथ पे भरते हैं तो बहुत कम ही इसमें वैकेंसी में भर पाएंगे।
और अगर आप लोग आईटीआई पे भरिएगा तो आपका अच्छा पोस्ट इसमें मिलेगा, तो इसलिए आप लोग क्वालिफिकेशन के हिसाब से फॉर्म इसमें अप्लाई कर लीजिएगा। अब उसके बाद जो है यहाँ पे आपको अप्लाई डेट भी बताया जाएगा कि अप्लाई डेट इसका क्या रहने वाला है। तो यहाँ पे जो है इसी मंथ यानी कि नवंबर में ही आपका क्या होगा, इसका अप्लाई डेट आने वाला है। तो इसलिए आप लोग क्या कीजिएगा, अप्लाई डेट का इंतजार कीजिएगा। जैसे ही अप्लाई डेट आ जाएगा आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर दीजिएगा। तो यहाँ पे जो है आपका अप्लाई डेट इसी मंथ में आ जाएगा। अब उसके बाद जो है इसका सिलेक्शन प्रोसेस किस प्रकार से रहने वाला है, यानी कि फॉर्म तो भरेंगे लेकिन आगे का प्रोसेस क्या रहेगा ताकि आपको इसमें जॉब हो पाएगा। तो यहाँ पे जो है हम लोग बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की। तो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आपका सीबीटी एग्जाम होगा, उसके बाद आपका फिजिकल होगा, उसके बाद आपका मेडिकल होगा, उसके बाद आपका डीवी यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। यानी कि सिलेक्शन प्रोसेस आपका इस प्रकार से रहने वाला है। जैसे कि फर्स्ट में आपका सीबीटी एग्जाम होगा, फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो यहाँ पे जो आपका सीबीटी एग्जाम होगा उसका सिलेबस क्या रहने वाला है वो अब हम लोग समझेंगे। तो यहाँ पे जो है आपका सिलेबस यहाँ पे इस प्रकार से रहेगा। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम पैटर्न को समझेंगे, 100 क्वेश्चन रहेगा, 100 मार्क्स का रहेगा और 90 मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा। यानी कि एग्जाम में जो है आपसे 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा, 100 मार्क्स का रहेगा, यानी कि हर क्वेश्चन एक एक मार्क्स का रहेगा। और यहाँ पे टाइम की बात करें तो आपको 90 मिनट का यहाँ पे टाइम दिया जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपका एग्जाम पैटर्न इस प्रकार से रहेगा। और उसके बाद जो है अगर हम लोग निगेटिव की बात करें कि इसमें निगेटिव मार्किंग भी है, तो हाँ इसमें निगेटिव मार्किंग होता है, वो होगा आपका वन बाई थ्री का। यानी कि अगर आप लोग तीन क्वेश्चन को गलत करते हैं तो सही वाला में से भी एक नंबर आपको काट लिया जाएगा। तो इस प्रकार से आपका निगेटिव मार्किंग रहेगा। आप लोग क्वेश्चन को वहां पे अच्छे से कीजिएगा। अब उसके बाद जो है आपका एग्जाम पैटर्न इस प्रकार से रहेगा। अब यहाँ पे हम लोग जानेंगे किस सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पे 100 क्वेश्चन रहेगा, 100 मार्क्स का रहेगा, तो उसी प्रकार से जो है आपका साइंस से यहाँ पे 25 क्वेश्चन रहेगा और रीजनिंग से आपका यहाँ पे 30 क्वेश्चन रहेगा, मैथ से आपका यहाँ पे 20 क्वेश्चन रहेगा और जीके से है यहाँ पे 20 क्वेश्चन रहेगा। तो इस प्रकार से जो है आपका रहेगा सिलेबस, यानी कि 25 और 30 को जोड़ेंगे 55 हो जाएगा, 55 में फिर 25 को यहाँ पे जोड़ेंगे तो 80 हो जाएगा और 80 में 20 को जोड़ेंगे 100 हो जाएगा, यानी कि 100 क्वेश्चन यहाँ पे आ जा रहा है। तो इस प्रकार से जो है आपका सिलेबस रहने वाला है। तो यहाँ पे आपको सिलेबस भी समझा दिया गया है। तो सिलेबस समझाया गया तो आप लोग साइंस में, रीजनिंग में और यहाँ पे मैथ में अच्छे से कमांड कीजिएगा, यानी कि अच्छे से अभी से ही तैयारी में लग जाइए, क्योंकि फॉर्म अप्लाई डेट आएगा। आप लोग क्या कीजिएगा, फॉर्म को भर लीजिएगा।
और आपका एग्जाम जो है फरवरी या मार्च में हो जाने वाला है, तो इसलिए आप लोग अभी से तैयारी कीजिएगा तो आपका बेटर रिजल्ट इसमें आएगा। तो यहाँ पे जो है आपका सिलेबस इस प्रकार से रहने वाला है। अब उसके बाद एग्जाम के बाद में फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद में आपका मेडिकल होगा, उसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका इसमें जॉब हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप लोग थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा इस पे तो आपका जो है बिल्कुल आसानी से गवर्नमेंट जॉब हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे जो भी आपको बताया गया है पूरा डिटेल अगर आपको समझ में नहीं आया हो, कहीं भी अगर आपको डाउट हो तो आप लोग कमेंट में जरूर पूछा कीजिए, आपको वहाँ पे क्लियर कर दिया जाएगा, हर कमेंट का आपको वहाँ पे जवाब दिया जाएगा। तो यहाँ पे जो भी समझाया गया आप लोग अच्छे से ध्यान में रखिएगा और फॉर्म अप्लाई डेट जैसे ही आएगा आप लोग फॉर्म को भर दीजिएगा या आपको इस चैनल पे ही एक वीडियो बनाकर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो इसमें जो है जो भी बताया गया आप लोग माइंड में बैठा कर रखिएगा और अभी से तैयारी में लग जाइए। तो इसी प्रकार के नॉलेजफुल वीडियो के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।